रितिक रोशन ने सारा अली खान के साथ काम करने से क्यों कर दिया है मना और ऐसा करने से आनन एलरोई क्यों हो रहे हैं परिशान नबसकार दोस्तों मैं हूसोनीका ज्यार और आपको स्वागत करती है हुमारे चैनल बॉलिगडार स्टुडियोस में और साथ ही आपको बताना चाहती हुँ कि लेट नाइट शो में होने वाला है बड़ा धमा का क्योंकि आपको इसमें मिलने वाला है एक लाख रुपए जीतने का सुनेहरा मौका दोस्तों लगता है कि आनन एलरोई का इन दिनों बुरा वक्त चल रहा है क्योंकि उनकी जो लीसेंस फिल्म है चाहवाद करे जीरो की या बात करे लाल कप्तान की दोनों ही फिल्में बॉक्स ओफिस पर बुरी तरह पिट चुकी है और अब रितिक रोशन ने उन्हें एक और जटका दे दिया है और ये जटका ये है कि उन्होंने आनन एलरोई की अपकमिंग फिल्म से बैक आउट कर दिया है दोस्तों आपको बता दे आनन एलरोई की अगली फिल्म में उन्होंने साराली खान, साउट के सुपरस्टार, धनूश और रितिक रोशन को साइन किया था लेकिन रितिक रोशन ने इस फिल्म से बैक आउट कर दिया है दोस्तों जब आनन एलरोई रितिक रोशन के पास इस रोल को लेके गए थे तो इस रोल की ब्रीफिंग के दौरान उन्होंने में बताया था कि रितिक का रोल एक मिच्चूर आदमी का होने वाला है जिसके प्यार में चुलबुली सारा खान अली फस जाएंगी तो रितिक को उस वक्त ये रोल काफी पसंद आया था उन्होंने हामी भड़ दी थी लेकिन अब जाके रितिक ने इस रोल को करने से मना कर दिया है क्या है इसके रीजन हम आपको बताते हैं दोस्तों रितिक को लगता है कि सारा ले खान और उनकी उम्र में काफी अंतर है यानि एज ग्याप है और अगर वो स्क्रीन पे आते हैं तो शायद एज अ कपल वो काफी आपवड लगी है आलन एल्रोई ने काफी कन्वेंस करने की भी रितिक को कोशिश की लेकिन रितिक ने साफ्स मना कर दिया दूसरा कारण यह है दोस्तों कि रितिक आप अक्शन फिल्म में करना चाहते हैं हाली में रिलीज हुए उनकी वार ने धमाका मचा दिया था और अब कमिंग जो रितिक की फिल्म हारी है वो भी एक्शन फिल्म सोने वाली है वर्क फ्रेंट की बात करें तो रितिक करेश कोड के साथ दोजार बीस में नजर आई है और उसके साथ ही वो फरा खान और रोहिच शेती की फिल्म सत्ते के सत्ता के रीमिक में नज़र आएंगे दोस्तों हम बात करते हैं सारा अली खान की दोस्तों सारा अली खान ने इस फिल्म के लिए बूल बूल लेयर 2 के आफर को ठुकरा दिया था और अब रित्तिक के इस रेक्शन के बाद उनके मना करने के बाद सारा कहीं न कहीं दुखी तो जरूर होगी और साथी आना नेल रोई की सुपरस्टार की तलाश फिर से जाने जाएगी आना नेल रोई को इस रोल के लिए एक सुपरस्टार की जरूरत है या तो शाहिद कपूर या रनवीर सिंग ऐसा रोल कर सकते हैं अब देखना ये हो अब देखना ये होगा कि क्या आना नेल रोय इस रोल के लिए शाहिद या रनवीर सिंग को अप्रोच करेंगे इस बारे में जो भी अपडेट आए भी बॉलिग्रा स्टूडियोस आप तक लेकर आएगा आप बने रहें बॉलिग्रा स्टूडियोस के साथ